आज एक न्यू रेसीपी ट्राइब कर रही हूं तो एक्छली यह मुझे भी नहीं आता है मैं फरस्ट ट्राइब कर रही हूं और एक तरफ से देखने जाए तो मैं कोई मतलब कॉकिंग मुझे अतना नहीं आता है बेशिक कुकिंग मुझे आती है जितना मुझे आता है उतना है मैं आप लोग से शेयर करती हूँ तो सबसे पहले है आपे मैंने कुछ मुंभली की दाने लिये है अब इसको मैं अच्छे से फ्राइ कर लूँगी तो मैं भी जो है ने कुकिंग वेगर शीक रही हूँ लुटने जादा नहीं आता है जो जितना मुझे आता है उतना ही मैं आप से शेयर करती हूँ और ये जो है मैं फर्स टाइम ट्राइब कर रही हूँ तो एक दम सिंपल तरीके से बनाने जो भी मेरे घर पे अवेलेवल है उसी से ही तो एक चीज़ तो यहाँ पे थोड़ा मैंने ओईल जादा डाल दिया है मुझे बाद में समझ मैं आया है कि इसमें ओईल थोड़ा कम डालना चाहिए और थोड़ा थोड़ा करके से फ्राई कर लेना चाहिए तो यह है पोहा और इसे हमारे बैंगॉल में चीरा बोला जाता है तो यह चीरा को मैं फ्राई कर रही हूं तो यहाँ पे तो मैंने फ्राई तो किया है बट इसमें लग रहा है कि मैंने ओईल जादा डाल दिया है तो वे थोड़ा थोड़ा करके से निकाल लूँगी, मुझे भी इतना आइडिया नहीं इसको किस तरीके से बनाते हैं, बर इतना पता है कि मेरी मम्मी सिब बनाती थी और ऐसे बनाती थी, तो वही मैं कोशिश कर रही है बनाने की, I hope हो जाए, आप लोग जीन को आता है, वो मुझे comment में बता सकते हैं कि इसे कैसे बनाया जाता है, तो ये काफी तरीके से बनता है, कोई simple में मैं बनता है, कोई कोई मतलब इसमें करी, पत्ता और सर्शो बगएरा डालके भी बनाते हैं, मैं एक दम simple मना र conservatives बनारी हूँ, और इसमें और सक ज्ञe रहता है चाहきए शाथ। तो इसी के लिए मैं बना रहे हूं तो ऑब मने थोरा से और यो अला है और योधी देरे भूण रही हूं तो मुझे लगा की कम और वही है। मैं कोशिश कर रही हैं कि नहीं कोहात है वह मुझे बता सकते कमे देखने जाए तो एकदम खराबनी बनाया मतलब फर्स्ट टाइब और यहाँ पे ना अगर आपके पास बीट नमक हो तो बीट नमक ट्राइब कीजिएगा मेरे पास नहीं था तो मैंने शादा वाला ही नमक थुरा सा इसमें एड कर दिया यहाँ और अच्छा से इस तरीके से मिक्स कर रही हूँ काफी गरम है तो धिरे धिरे में ट्राइकर्व से मिक्स करनेगी ए मैंने मेरे बेटको sudah निकालके उसे अच्छा लगा तो बेशिकली मेरे बच्छे को मतलब उतना मतलब कोई वी चीजे जल्डि से पसंद नहीं आती बट ये उसे अच्छा लगा मतलब अच्छा ही बना है तो दिखे रड़ी हो चुगा यह को हाफ फ्राइ और इसे मैं बिस्टोर करके रखूंगे एक डब्बे में चाय के लिए तो बाबाए गाईज फिर आँगे एक न्यूँ वीडियो के साथ बाइबाए टे केर